हर भारतीय घरों में हल्दी का उपयोग किया जाता है। तो दूध से लेकर सब्जियों तक हल्दी का प्रयोग भी किया जाता है, ताकि शरीर स्वस्थ हमारा रह सके। इसके पीछे का कारण क्या होता है पता है आपको? कि हल्दी में जो होने वाले जो एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट के गुण रहते हैं ना, जो हमारे वेट लॉस के लिए काम करते हैं। बल्कि हल्दी का उपयोग सर्दी जुकाम को दूर भगाने के लिए भी करते हैं, पता है ना? ऐसे में चलिए आज हम बताएँगे कि हल्दी का उपयोग वज़न कम करने में कैसे किया जा सकता है। सच में ये होता है क्या? इसके लिए आपको वीडियो को पूरा सुनना होगा। चलो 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 आगे चलें। नमस्ते, मैं वैशाली, moreabouthealth में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे कि हल्दी, और कौन सी हल्दी? कच्ची हल्दी, जो किस तरह वज़न कम करने में काम करती है, हमारे ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण करती है। जो लोग अधिक मोटे होते हैं उन्हें डायबिटीज़ होने का रिस्क भी अधिक रहता है, तो हल्दी का सेवन करने से वो भी कम हो जाता है। आपके शरीर में अतिरिक्त चर्बी जमा होने नहीं देता है। तो सेवन करने से हल्दी का पेट में जो मौजूद पित्त रहता है ना, वो कम हो जाता है, बढ़ता नहीं है। पित्त एक पाचक रस रहता है, बाइल कहते हैं उसे। फैट को, फैट को गलाने को मदद करता है, चयापचय में काम करता है। और आप जान गए होंगे कि हल्दी वज़न कम करने में कितना अच्छा काम कर सकती है। तो वज़न घटाने के लिए हल्दी का सेवन कैसे करना है तो जानेंगे ना। तो हल्दी की चाय बनानी है हमको। तो कच्चा हल्दी आपको लेना होगा, उसको कूट कर डालना होगा। तो पहले क्या करने, करने वाले हैं हम, एक कप, एक कप पानी लेने वाले हैं बर्तन में डालकर उसको उबालने के बाद उसमें दालचीनी डालनी है कूटकर। उसके बाद आपको काली मिर्च डालनी है। उसके बाद आपको हल्दी, जो कच्चा हल्दी रहता है वो डालना है कूटकर। उसको थोड़ा सा आधा करना है और उसको छान कर पीना है रोज़ाना। ये बातें आपको ध्यान रखनी है। तो वेट लॉस 7 दिनों के अंदर आपका कम हो जाएगा। तो ये शानदार तरीका आपको करना है। ये नुस्खे काफ़ी आसान रहते हैं और आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं फॉलो। तो ज़्यादा पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये बेहतरीन आप काम कर सकते हैं। चलो आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो मुझे कमेंट करके बताना और सब्सक्राइब बढ़ाना। धन्यवाद।